गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने PVRstudy में। आ जाओ जल्दी से हम शुरू करते हैं प्रायिकता। और साथियों आज प्रायिकता का तीसरा पार्ट होगा। कक्षा 10 की NCERT Math आप देखना शुरू कर दिए हैं PVRstudy में। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लें, जिससे कि आप अगली class भी देख पाएँ। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ के पहले हम लोगों ने कर लिया इलेवन तक, आज ट्वेल्व नंबर देखेंगे। और जो पार्ट इसके पीछे हो चुके हैं उसको आप जब इस class को पूरा देखोगे तो लास्ट में इन स्क्रीन पे आ जाएंगे, ठीक है ना, पूरा देखोगे तब, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना और नहीं तो फिर व्हाट्सएप पे मंगा लेना। चलो, और हाँ, PVRstudy का ऐप इंस्टॉल कर लोगे तो वहाँ पूरा कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा। संयोग के खेल में एक तीर के निशान को घुमाया जाता है, एक तीर को घुमाया जाता है। पहले क्वेश्चन को सुन लो फिर समझ में आएगा, पहले नहीं समझ में आएगा। जो विश्राम में आने के बाद संख्याओं एक दो तीन चार पाँच छः सात तथा आठ में से किसी एक संख्या को इंगित करता है। यदि ये सभी परिणाम संप्रायिक हैं, संप्रायिक के बारे में मैंने पहली class में बहुत अच्छे से बताया है, तो हो तो फिर इसकी क्या प्रायिकता है कि यह तीर इंगित करेगा? किसको इंगित करेगा? पहला, ये तीर आठ को इंगित करेगा, एक विषम संख्या को इंगित करेगा, दो से बड़ी संख्या को इंगित करेगा, या फिर नौ से बड़ी संख्या को इंगित करेगा। देखो साथियों, सिस्टम सी बात है, सिंपल सी है कि आपने देखा होगा मेला वगैरह लगता है, एक चकरी वाले लेके बैठते हैं, है ना, बैठते हैं इनाम वाली, उसमें प्रतियोगिता कराते हैं, भाई चलो पैसा लगाओ इनाम खेलो। लोग उनको बड़ा बेवकूफ़ समझते हैं, जो जुआ खेलते हैं, ताश खेलते हैं, उनको बेवकूफ़ समझते हैं। लेकिन इस math में इस जुआ और उस चकरी वाले खेल का बहुत बड़ी कहानी है, इसको आपको भी समझना चाहिए। जहाँ तक मैं मानता हूँ आपको भी खेलना चाहिए, लेकिन कम खेलना चाहिए, ज़्यादा नहीं। देखना, जैसे अगर ये देखो चकरी मैंने बना दिया है, सोचिए गेस करिए कि बीच वाला पार्ट घूमता होगा और मैं इसको ऐसे नचा दूंगा तो क्या होगा, ये जो तीर है ये थोड़ा देर घूमेगी, फिर कहीं ना कहीं रुक जाएगी ना, रुकेगी तो इसमें एक से आठ तक गिनती लिखे गए हैं, तो किसी ना किसी के सीधे पर रुकेगी। जैसे देखो अभी ये एक के सीधे पे रुकी है ना, और अगर मैंने इसको एक बार घुमाया, एक बार इसको नचाया और मान लो ये आके यहाँ रुक गई छः के निशान पे, अब देखो कहाँ पे रुकी, छः के सीधे में रुक गई। और मैं अगर इसको एक बार फिर से घुमाऊं तो हो सकता है ये छः के बजाय आठ के सीधे पर रुक जाए, है ना, कहीं भी रुक सकती है ना। तो यही चीज़ इसमें निकालना है। कह रहा है इसकी क्या प्रायिकता है, प्रायिकता मतलब संभावना, कितनी उम्मीद है, कितनी संभावना है कि ये तीर जब मैं इसको घुमाऊंगा तो ये आठ पे आके रुकेगी, इसकी कितनी संभावना है, जल्दी बताओ सोच के। देखो यार, आप सभी जानते हो ना कि कुल कितनी संभावनाएं हैं आठ पर रुकने की, चूंकि कुल मिला के आठ गिनतियां हैं, आठ गिनतियां हैं ना, तो टोटल परिणाम कितने हो सकते हैं, टोटल आठ परिणाम हो सकते हैं। जरूरी नहीं कि आठ पे ही रुकेगा। मैं एक बार घुमाया छः पर रुक गया, एक बार घुमाया तीन पे रुक गया, एक बार घुमाया सात पे आया, एक बार दो पे चला गया, आठ पे नहीं गया तो क्या करोगे? आठ बार जो घुमाओगे तो हो सकता है एक आध बार चला जाए आठ पे। तो आप यहाँ पे लिखोगे हल में, नीचे लिखो हल, हल में लिखोगे कुल परिणामों की संख्या, या फिर ऐसे लिख लो कुल संभव परिणामों की संख्या, कुल संभव परिणामों की संख्या बराबर आठ। मैं चिल्ला चिल्ला के बोल रहा हूं, लिख लो, video को रोक करके लिख लो, ठीक ना। आगे देखना, अभी सवाल नहीं लगाया मैंने, अभी तो केवल लिखा है बस। अब पहले सवाल पे आ जाओ। कह रहा कि कितनी संभावना है कि वो आठ पर ही रुकेगी। अब लिखो, चूंकि चक्र में आठ अंक हैं, चूंकि चक्र में आठ अंक हैं, और आगे लिखो तीर द्वारा अंक, तीर द्वारा अंक आठ को इंगित करने की, आठ को इंगित करने की घटना की प्रायिकता, घटना की प्रायिकता या फिर परिणामों की संख्या बराबर एक। क्या लिखोगे? परिणामों की संख्या बराबर एक। इसको अपनी भाषा में कैसे लिखोगे? अपनी भाषा में ऐसे लिखोगे, चूंकि दिए गए चक्र में कुल आठ तीलियां हैं, अतः यदि हम चक्र को घुमाएंगे तो उस चक्र की सुई के आठ पर आने की केवल एक संभावना है। बात समझ रहे हो ना? एक ही बार तो है ना कि परिणाम अनुकूल आएगा, मतलब एक ही संभावना है। बात समझ रहे हो ना? तो यहां से अब आप इसको, हमारा बात को समझ गए होंगे, है ना। तो चलो इतना लिख लिए होंगे, यानी कि उस पर आने की कितनी संभावना है? आठ संभावना है। अर्थात आगे लिखो, अर्थात पीई या फिर पी आठ की ओर इंगित करता होता है। ऐसे लिख लो, पी ब्रैकेट में लिखो आठ की ओर तीर इंगित होता है, आठ की ओर तीर इंगित होता है। पी ब्रैकेट में लिख लो आठ की ओर तीर इंगित होता है बराबर, अब लिखो कुल परिणामों की संख्या, सॉरी कुल नहीं, संभव परिणामों की संख्या बराबर करके इसको लिखने के बाद इसके आगे लिखना, मतलब जगह नहीं इसलिए मैं नीचे लिख रहा हूं, ठीक है ना। तो क्या लिखोगे? अनुकूल परिणामों की संख्या, मतलब कई तरह से लिख सकते हो यार, ठीक है ना। ऐसे लिख लो अनुकूल परिणामों की संख्या, ठीक है ना। अनुकूल परिणामों की संख्या कितनी है? एक, और कुल परिणामों की संख्या आठ। चूंकि कुल आठ अंक उस पर लगे हैं तो आठ कुल परिणाम होंगे, लेकिन उसमें से एक ही परिणाम हमारे काम का होगा जब आठ पे रुकेगा। समझना बड़ी बात है, इसमें लिखने को आप अपने हिसाब से कैसे भी लिख सकते हो। अगला कह रहा है इसकी क्या प्रायिकता है कि एक विषम संख्या को इंगित करेगा। अब मैं क्वेश्चन मिटा दे रहा हूं चूंकि क्वेश्चन हमारे पास हैं और हम आपको बता देंगे, आप क्वेश्चन लिख लिए होंगे, अगर नहीं लिखे हो ना तो क्वेश्चन को आप नोट कर लो, video को थोड़ा पीछे करके, चूंकि इधर लगाने में दिक्कत हो रही सवाल को, जगह नहीं, ठीक ना। दूसरा क्या कह रहा है, कह रहा कि इसकी क्या प्रायिकता है कि दो से बड़ी संख्या को इंगित करेगा वो तीर। देखो यार, दो से बड़ी संख्या तो बाद में करेंगे, पहले कह रहा था एक विषम संख्या को करेगा। अब इसमें देखो विषम कितनी है, एक तीन पाँच सात, कुल विषम संख्याएं, ऐसे लिखो, दूसरा नंबर डाल के लिखो, चूंकि कुल विषम संख्याएं बराबर तीन, कुल विषम संख्याएं बराबर तीन, अतः अनुकूल परिणामों की संख्या, भाई तीन है तो तीन में से किसी एक पे रुक जाएगा तो तीन अनुकूल परिणाम है। अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर लिख लेना, मैं पूरा नहीं लिख रहा हूं। अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर कितना है, तीन है। नीचे लिखोगे कुल परिणामों की संख्या बराबर, कुल परिणामों की संख्या, भाई कुल तो आठ है तो आठ ही होगा। तो इस तरह से आप इसको लिख सकते हो। अब क्या होगा, वही लिख लो फिर जो अभी आपने लिखा था, चक्र पर कुल विषम संख्याएं के बाद में लिखो। यार कितनी संख्याएं हैं इसमें विषम वाली, एक तीन पाँच सात, एक तीन पाँच सात, तो चार संख्याएं हैं, तीन कहाँ हैं, एक तीन पाँच सात चार है ना टोटल। दिमाग थोड़ा सा गड़बड़ कर रहा है। ये देखो चार ही है भाई, चार ही है। देखो एक, ये दो हो गई, ये तीन हो गई, ये चार हो गई, टोटल चार विषम संख्या है ना। तो जहां आप तीन लिखे वहां चार लिखोगे, ठीक, ओके। कुल परिणामों की संख्या आठ। अब लिखो, अतः इसकी प्रायिकता बराबर, प्रायिकता बराबर चार बटे आठ, काट दोगे तो एक बटा दो कितना हो जाएगा, वन अपान टू। नोट कर लो जल्दी से, इसको लिख लिए होंगे तो मैं आगे से हट चुका हूं। अब अगला देखना, तीसरा क्या कहता है कि चक्र पर दो से बड़ी संख्याएं हैं। कह रहा था कि इसकी क्या प्रायिकता होगी कि ये तिल्ली जो है वो जा करके दो से बड़ी संख्याओं पर रुकेगी। तो देखो यार दो से बड़ी संख्याएं कितनी है, पहले तो ये लिख लो आप सभी, लिखो जल्दी से, फटाफट लिखो। नहीं लिख पाए थे तो video को रोक करके लिख लो या पीछे करके लिख लो, वैसे मैं आपको काफ़ी टाइम देता हूँ लिखने के लिए, है ना, बहुत टाइम देता हूँ। तो लिखो तीसरा, चूंकि दो से बड़ी, चूंकि दो से बड़ी संख्याएं कौन कौन सी हैं, दो से बड़ी, दो से बड़ी बोल रहा था, दो या दो के बराबर नहीं बोला ना। तो दो से बड़ी आ, कुल संख्या कितनी है, देखो यार तीन, ये यहाँ से गिन लो, एक दो तीन चार पाँच छः, छः है ना। दो से बड़ी संख्याएं कौन कौन सी हैं, ऐसे लिख लो चाहे, आ, तीन चार पाँच छः सात आठ, है ना, ये छः संख्या है ना, कुल छः संख्याएं हैं। अतः अनुकूल परिणामों की संख्या बताओ, दो से बड़ी संख्या आएगी, इसके कितने अनुकूल परिणाम होंगे, जितनी ये संख्याएं हैं अनुकूल परिणाम हो जाएंगे छः। नीचे लिखोगे कुल संभावित परिणामों की संख्या, संभावित मतलब ऐसे कह दो कुल परिणामों की संख्या टोटल, तो टोटल तो आठ है, तो भाई सिंपल सी बात है, आप लिखोगे प्रायिकता बराबर हो जाएगा छः बटा आठ, दो से काट दो, दो तिहाई छः, दो चौक आठ, कितना हो जाएगा तीन बटा चार, ये थ्री अपान फोर आपका इसका आंसर आ गया। इसके बाद नौ से छोटी संख्याएँ कह रहा था, अगला इसी में है नेक्स्ट नंबर चौथा, कि इसकी क्या प्रायिकता है कि वो संख्या जिस पे रुकेगा वो चक्र वो नौ से छोटी होगी। तो मुझे ये बताओ, इसको नहीं लिखे हो तो लिख लो video को पीछे करके, ये बताओ इसमें नौ से छोटी कुल कितनी संख्याएँ हैं, जल्दी बता दो फटाफट। चौथा नंबर लिखो, लिखो नौ से छोटी कुल संख्याएँ, नौ से छोटी कुल संख्याएँ कितनी हैं, आठ हैं। अब नौ से छोटी अगर आठ संख्या है तो टोटल आठ परिणाम हो जाएँगे। अब लिखो अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर आठ। भाई सिंपल सी बात है यार, टोटल आठ हैं तो अनुकूल परिणामों की संख्या आठ हो जाएगी। अब लिखो अतः प्रायिकता बराबर, प्रायिकता बराबर क्या हो जाएगा, अनुकूल परिणामों की संख्या नहीं आठ बटा कुल परिणाम आठ बराबर कट जाएगा तो एक। इसकी संभावना क्या है, एक है, मतलब ये निश्चित है कि आठ से छोटी कोई ना कोई संख्या आएगी, और सॉरी नौ से छोटी, क्योंकि अगर हम चक्र को घुमाएँगे तो कहीं ना कहीं तो रुकेगा ही, किसी ना किसी नंबर पे रुकेगा, यानी कि उसमें से कोई ना को समझ लेना, फिर मैं लिखने का तरीका बता दूँगा। और अगर class को समझना है तो कम से कम पाँच मिनट सात मिनट देखना, उससे कम देखोगे तो समझ में ना आएगा, पक्का मैं पहले बता दे रहा हूँ, अभी जा सकते हो, कम से कम पाँच मिनट देखना, पक्का समझ में आएगा। देखिए आपने पासा देखा होगा गिट, जिसे लूडो खेलते हैं, नहीं देखा है तो देख लेना, लूडो पासा सर्च करके गूगल में देख लेना, नहीं तो दुकान पे मिल जाएगा। ऐसे गुट्टी होती है गोली गोली और उसमें छेद छेद होते हैं चारों तरफ, पहले ये पासा देख लेना तभी ये सवाल समझ में आएगा। उसमें साथियों क्या होता है, उस पर टोटल छः छेद होते हैं। कितने होते हैं, मतलब एक तरफ छः छेद होते हैं, है ना, बात समझ रहे हो ना। टोटल कितने होते हैं, छः होते हैं। तो आ, अब यहाँ पर हम छेद की बात करें, होल की या फिर नंबर की बात करें, तो उस पर छः संख्याएँ अंकित होती हैं। कितनी होती हैं, छः संख्याएँ। जो मैंने होल आपको बताया वो आप संख्या मान लो, तो छः संख्याएँ अंकित होती हैं, चारों तरफ लिखे होते हैं, ठीक है। अब आगे समझना क्या करना है। कह रहा कि एक पासे को एक बार फेंका जाता है, मतलब उसको ऐसे उछाल के फेंका जाता है, फिर निम्नलिखित को प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। प्रायिकता मतलब होता है संभावना, एक अभाज्य संख्या। बताइए, अगर पासे को एक बार फेंका गया तो क्या संभावना है कि अभाज्य संख्या प्राप्त होगी? फिर दूसरा सवाल, क्या संभावना है, क्या यानी कि क्या प्रायिकता है कि दो और छः के बीच की कोई संख्या प्राप्त होगी, या फिर क्या और संभावना है कोई विषम संख्या प्राप्त होगी? तो देखो, हल करने के पहले सबसे पहले सामान्य बात लिख लो। चूंकि एक पासे पर छः संख्याएं एक दो तीन चार पाँच व छः होती हैं, नीचे लिखोगे, इसलिए कुल संभावित परिणामों की संख्या कितनी होगी? छः। कुल संभावित परिणामों की संख्या कितनी होगी? छः। इतना लिख लिया। आ, चलो ठीक है, अब फिर हम पहले सवाल पे चलते हैं। इतना लिख लिया तो बहुत अच्छे आप सभी। चलिए पहले क्वेश्चन पे, इसको मिटाएंगे थोड़ा सा, मिटाने से अच्छा है कि आप नीचे देख लो। देखिए ध्यान देना, अब इसमें का पहला सवाल पहले उतना लिख लेना, लिखने के बाद तब ये पहला सवाल करना। पहला नंबर एक अभाज्य संख्या बोल रहा है ना, इसमें लिखो पासे पर कुल अभाज्य संख्याएं कितनी है? अभाज्य कितनी है भाई? छः के बीच में कितनी अभाज्य है? एक है, तीन है और पाँच है। वो कौन कौन सी हैं? एक, तीन, पाँच, अर्थात तीन संख्या। पासे पर अभाज्य संख्या कितनी है? तीन। अब नीचे लिखोगे, देखो अनुकूल परिणामों की संख्या और कुल परिणामों की संख्या, इसी को तो भाग देते हैं ना। देखो बुक में कैसे लिखा गया है, किस अकॉर्डिंग, इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ। हाँ, अनुकूल परिणामों की संख्या और संभव परिणामों की संख्या। तो साथियों अब प्रायिकता लिखोगे, पीई इक्वल प्रायिकता पीई इक्वल, यहाँ पर आप लिखोगे अनुकूल परिणामों की संख्या, नीचे लिखोगे संभव परिणामों की संख्या, ठीक ना। अनुकूल मतलब कुल कितने हो सकते हैं, नीचे लिखना संभव परिणामों की संख्या। तो अनुकूल मतलब साथियों वो होता है जो हमें लाना है। देखो कह रहा था कि एक अभाज्य संख्या होगी, इसकी कितनी संभावना है। तो देखो सिंपल सी बात है, चूंकि तीन संख्याएं उस पे दर्ज हैं पासे पे, तो तीन चांस है कि अभाज्य संख्या आ जाएगी, यानी तीन मौका है। कहने का मतलब जो अनुकूल परिणाम है वो कितना है? तीन है। और आ, संभव परिणाम, संभव मतलब टोटल कितने हैं, जितने टोटल हैं उतने संभव हो सकते हैं। और टोटल हमारे पास हैं कितने? छः हैं। चूँकि छः संख्याएं हैं तो उसमें छः में से कोई भी आ सकती है, तो अगर कोई और आएगी तो वो अनुकूल नहीं होगा, लेकिन इन तीनों में से अगर कोई आएगी तो अनुकूल हो जाएगा। इसका मतलब तीन बटा छः लिखोगे, इसको काट दोगे, एक बटा दो आएगा।
कितना आएगा? एक बटा दो। लिख लो इसको जल्दी से, लिख लो फटाफट, हो गया। चलिए अब इधर साइड में देख लो आप अगले दोनों के लिए। अगला क्या कह रहा है? कह रहा है कि दो और छः के बीच स्थित कोई संख्या, दो और छः के बीच स्थित कोई संख्या, इसकी क्या संभावना है? देखो दूसरा नंबर यहाँ पर आप लिखोगे और लिखिए पासे पर, पासे पर, मैं पूरा लिख नहीं रहा हूँ, बोल रहा हूँ, लिख लो। पासे पर दो और छः के बीच स्थित कुल संख्या बराबर, पासे पर दो और छः के बीच स्थित कुल संख्या बराबर, देखो एक से छः के बीच में अगर आप देखोगे तो दो से छः के बीच में कौन-कौन संख्या होगी? दो से छः के बीच में देखो तीन होगी, चार होगी, पाँच होगी, तीन संख्या होगी ना। संख्या बराबर कितनी होगी? पाँच नहीं होगी यार, तीन होगी। कितनी? तीन। वो कौन कौन सी है? चाहे तो इधर कोष्टक में लिख लो, तीन, चार और पाँच, है ना, यही तो है। तो लिख लो पाँच से पर दो और छः के बीच स्थित संख्या बराबर, कुल संख्या बराबर तीन। अतः अनुकूल, अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर कितनी? तीन, चूंकि वही लाना है तो यहाँ पर लिखोगे आप अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर तीन। संभव परिणाम कितने हैं? संभव परिणाम कितने हैं? टोटल भाई छः संख्याएं हैं ना, तो संभव छः हैं। तो अब आप प्रायिकता निकाल लो, चाहे तो यहाँ भी लिख लो, कोई गलत नहीं है। अ, संभव परिणामों की संख्या, अ, संभव लिख लो भाई, सभी जानते हो कैसे होगा ये। संभव, अ, परिणामों की संख्या बराबर छः। अब प्रायिकता लिख लो, पी ई इक्वल अनुकूल परिणाम बटे संभव परिणाम। अनुकूल है तीन और संभव है छः, एक बटा दो। साथियों इसमें एक खासियत है, इन तीनों की जो प्रायिकता है वो आधी आधी है, सभी की वन अपान टू है, चाहे जिसका कर लो सबका वही आएगा। इसको आप लिख लिए तो मैं मिटा देता हूँ। चलिए जल्दी करिए, और हाँ पहले समझने की कोशिश करिए, नहीं समझ में अगर आएगा तो आप लिख नहीं पाओगे, अगर समझ लोगे तो इसको आप बिना लिखे भी काम चला सकते हो, मतलब खुद से लिख सकते हो, बाद में लगा सकते हो अगर कंसेप्ट समझ जाओगे तो। चलिए एक विषम संख्या की क्या प्रायिकता है, अब तीसरा लिखो, पासे पर, पासे पर कुल विषम संख्याएं बराबर, देखो पासे पे कुल छः ही संख्याएं थी, उसमें विषम कितनी होंगी देख लो यार, एक दो तीन चार पाँच छः, विषम कौन कौन है ये, पासे पर कुल विषम संख्या तीन, लिख लो पासे पर कुल विषम संख्या बराबर तीन। अब लिखो अनुकूल परिणाम, इसलिए अनुकूल परिणाम बराबर कितना तीन, संभव परिणाम छः। फिर नीचे लिखोगे प्रायिकता और चाहे तो इसको ऐसे भी लिख लो, प्रायिकता पी ब्रैकेट में एक विषम संख्या, जहां मैंने घटना को ई मान लिया है, संभव परिणाम, ओ सॉरी अनुकूल परिणाम बटे संभव परिणाम, तो अनुकूल तीन संभव छः, काटोगे एक बटा दो। इस तरह से आपने देखा कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन का तीनों पार्ट आ गया है। जल्दी से आप सभी इसको लिख लो और अगर कोई कंफ्यूजन है तो उसे आप निसंकोच हमसे पूछ सकते हो फटाफट, ठीक ना। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देख लो, सोलह नंबर। देखिए साथियों, अगर आपने ncert का बुक लिया है तो आपके बुक में भी क्वेश्चन होगा, देख लो क्वेश्चन क्या है। सोलह नंबर क्वेश्चन देखो, पंद्रह दशमलव एक एक्सरसाइज का। किसी कारण, कह रहा है किसी कारण बत्तीस खराब पेन, कितने खराब पेन कितने हैं, बत्तीस, ठीक ना। लिखो जल्दी से फटाफट। क्वेश्चन आपके बुक में दिया होगा, नहीं दिया है तो सुन के लिख लो, मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, लिखूंगा नहीं, ठीक ना। किसी कारण बत्तीस खराब पेन एक सौ चौवालीस अच्छे पेन में मिल गए, ठीक ना। क्वेश्चन फिर से सुन लो, किसी कारण बत्तीस खराब पेन एक सौ चौवालीस अच्छी पेन में मिल गए। केवल देखकर यह नहीं बताया जा सकता कि कौन सी पेन खराब है कौन सी अच्छी है। देखो जैसे ये मैं दोनों पेन ले लिया, इसमें एक चुप स्याही ख़त्म हो गई, एक में है, लेकिन आप देख के इसमें कैसे बताओगे कि इसमें स्याही है कि इसमें नहीं है। दोनों ब्लैक दिख रही है ऐसे देखने में ना, ऐसे ब्लैक दिख रही, तो इस तरह से आप उसमें देख के नहीं बता सकते हो कि किस कौन ख़राब है कौन सी सही है। तो कह रहा है कि इसकी क्या प्रायिकता है कि बिना देखे हुए अगर उसमें से एक पेन निकाला जाता है यादृच्छा मतलब, तो पेन की अच्छा होने की क्या प्रायिकता है। मतलब कहने का ये है, जैसे मैंने कल आपको झोला वाला बताया था, जैसे मान लो मैं इसी में ढेर सारी पेन रख दूं, ठीक ना, बत्तीस मैंने इसमें रख दिया ख़राब पेन, एक सौ चौवालीस अच्छी पेन रख दिया। अब बिना देखे अगर मैं इसमें से एक पेन निकालता हूँ तो इसकी क्या प्रायिकता है, मतलब प्रायिकता मतलब संभावना, कितने चांस हैं कि वो पेन अच्छी वाली होगी, बताओ। बत्तीस खराब है, एक सौ चौवालीस अच्छी है, यानी कि कुल पेन कितनी है। अभी ये देखो पहले आप, कुल पेन कितनी है यार, था कितना, बत्तीस एक सौ चौवालीस था, एक सौ बत्तीस और बारह था, कितना था, खराब पेन बारह था। इसको आप लिख लो, सही सही नहीं हो सकता आपके बुक में और दिया हो, ये एक सौ बत्तीस है। मतलब समझना, संख्या से कोई मतलब नहीं है, कॉन्सेप्ट समझना, मैं बताने वाला क्या हूँ। कुल पेन हो जाएगा दो दो चार एक चार एक, टोटल पेन कितने, एक सौ चौवालीस पेन है।
मतलब कि झोले में कितने हैं? 144 पेन है। अब कह रहा है इसकी क्या प्रायिकता है कि अगर आप बिना देखे एक पेन निकालोगे तो कितने चांस है कि वो पेन अच्छी वाली होगी, कितने चांस है सोचो। इसमें 144 पेन भरे गए हैं, जिसमें बत्तीस, और सॉरी बत्तीस मैं बोल रहा हूँ, माफ़ी चाहता हूँ, बारह, बारह खराब पेन है, 132 अच्छी पेन है। तो कितने मौके हैं, कितने चांस हैं, कितनी उम्मीद है कि जो पेन निकलेगी वो सही वाली होगी। देखो कुल 144 है, उसमें से 12 खराब है, तो यार 132 पेन तो सही है ना, उसमें 132 सही है ना, यानी कि 132 बार उसमें से सही पेन निकल सकती है, लेकिन कितनी बार ख़राब हो जाएगी, 12 बार ख़राब पेन भी निकल सकती है। टोटल कितनी बार आप पेन निकाल सकते हो, एक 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 सौ चवालीस बार ना। तो आप लिखोगे जैसा कि लिखिए, इसमें कुछ जिस तरह से लिखवाया गया मैं वैसे ही लिखवा देता हूँ। आप लिखिए कुल पेन इतना हो गया, इसलिए अच्छे, आ, अच्छे पेन निकालने या फिर निकलने की प्रायिकता या फिर अनुकूल परिणाम, ब्रैकेट में इसको अनुकूल परिणाम लिखो, प्रायिकता लिखोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे, है ना। निकलने की अनुकूल परिणाम, अनुकूल परिणाम कितने होंगे, 132। और लिखो कुल संभव परिणाम बराबर कितने हैं, 144। अब लिखो यहाँ पर कुछ एक पॉइंट लिखा जाता है, उसको आप वैसे ही लिख लो, ठीक ना। माना घटना ई एक अच्छे पेन का निकालना है, घटना को मान लो ई, ठीक ना, माना घटना ई एक अच्छे पेन को निकालना है। देखो ये मान लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, बाकी वैसे भी अगर लिख दोगे पीई तब भी हो जाता है। तो पीई इक्वल क्या हो जाएगा, अनुकूल परिणाम बटे संभव परिणाम। तो साथियों कुल अनुकूल परिणाम 132, संभव परिणाम 144। काटोगे इसको कितने से, 11 से काट दो ना, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह एकम ग्यारह, लेकिन ये ग्यारह से नहीं कटेगा। अब इसको किससे काटेंगे हम, चलो काट लेते हैं। आ, देखो इसको हम काट सकते हैं साथियों बारह से, तो बारह एकम बारह, बारह एकम बारह, और ये बारह एकम बारह, बारह दूना चौबीस, यानी ग्यारह बटा बारह आएगा। इसको आप किससे काट सकते हो, ट्वेल्व से। इस तरह से अच्छे पेन निकालने की संभावना कितनी हो जाएगी, ग्यारह बटे बारह हो जाएगी। नोट कर लो, फिर आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ेंगे और बहुत ही ध्यान से देखना। देखो ये सोलह नंबर हो चुका है, लिख लो जल्दी से, फट से लिख लो। हो गए।
अगले क्वेश्चन में पढ़ता हूँ, टाइम नहीं ज़्यादा। अगला क्वेश्चन मैं जो आपको करवाऊंगा वो अठारह नंबर होगा। अठारह नंबर आप लोग कर लोगे ना? चलिए अठारह नंबर मैं पढ़ता हूँ। कह रहा है कि एक पेटी में, किसमें? पेटी में। अठारह नंबर क्वेश्चन आप नोट करो अगर पढ़ना है तो। चलो शुरू करो, अठारह नंबर डाल के लिखो। एक पेटी में नब्बे डिस्क हैं। डिस्क मतलब जानते हो ना, अभी बताऊंगा। नब्बे डिस्क हैं जिन पर एक से नब्बे तक के अंक अंकित हैं। एक पेटी में नब्बे डिस्क हैं जिन पर एक से नब्बे तक के अंक अंकित हैं। यदि इस पेटी से एक डिस्क यदृच्छया निकाली जाती है, यदृच्छया मतलब इच्छा अनुसार एक प्रकार से, ठीक ना। यदि इसमें से एक डिस्क इच्छा अनुसार निकाली जाती है तो इसकी प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि इस डिस्क पर अंकित होगी। क्या अंकित होगी? यदि उसमें से एक डिस्क यदृच्छया निकाली जाती है तो इसकी प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि इस डिस्क पर अंकित होगी। और क्या अंकित होगी? पहला, दो अंकों की एक संख्या, इसकी प्रायिकता बताना है। दो अंकों की एक संख्या। दूसरा, इसमें क्या प्रायिकता निकालना है वो मैं बाद में पढ़ूंगा, पहले मैं आपको एक करके बता देता हूँ। देखिए साथियों, पेटी में कुल डिस्कों की संख्या कितनी है? नब्बे है। पेटी में कुल कितने डिस्क हैं? अब आप यहाँ पर लिखो हल, लिखो हल में लिखो पेटी में कुल डिस्क इक्वल नब्बे, कुल नब्बे हैं और एक एक पर कह रहा है एक से नब्बे तक के अंक अंकित हैं, है ना। तो लिखो एक डिस्क निकालने के नब्बे संभव परिणाम हो सकते हैं। कितने परिणाम? नब्बे परिणाम, चूंकि नब्बे डिस्क हैं तो क्वेश्चन कह रहा है दो अंकों की एक संख्या अंकित होगी। लिखिए एक डिस्क निकालने के नब्बे संभव परिणाम हो सकते हैं। एक डिस्क निकालने के संभव परिणाम बराबर नब्बे ये हो सकते हैं। उसके बाद आगे क्या कहता है, कह रहा है इसकी क्या प्रायिकता है ज्ञात कीजिए कि इस डिस्क पर अंकित होगी दो अंकों की एक संख्या। देखो यार, दो अंकों की संख्या के कितने परिणाम होंगे। अब पहले सवाल पे चलो, लिखो प्रत्येक डिस्क पर एक से नब्बे तक अंक अंकित है। पहला क्वेश्चन लिखो अब, प्रत्येक डिस्क पर अंकित अंक एक से नब्बे है, ठीक ना। प्रत्येक डिस्क पर अंकित अंक एक से नब्बे है।
ऐसी डिस्कों की संख्या जिन पर दो अंकों वाली संख्या अंकित है। चलिए, ऐसी डिस्कों की संख्या संख्या जिन पर नब्बे क्या है, सॉरी दो अंकों की संख्याएँ अंकित हैं। ऐसी डिस्कों की संख्या जिन पर दो अंकों की संख्याएँ अंकित हैं, जो मैं नहीं लिख रहा हूँ उसको भी लिख लो आप सभी। तो कितनी हो जाएंगी, नब्बे माइनस एक, बात समझना, तो बराबर कितना हो गया, नवासी। अभी इसका टोटल मतलब समझना, आ, कुछ इसमें गलत भी है। देखो एक अंक की नौ संख्याएं होती हैं, कितनी होती हैं, एक अंक की नौ संख्याएं होती हैं, एक अंक की एक संख्या नहीं होती है। पहले पूरा मतलब समझना। देखो अगर कोई पेटी है उसमें नब्बे डिस्क हैं, इधर समझ लो कितने हैं, नब्बे डिस्क हैं। कह रहा है उसमें एक से नब्बे तक के अंक अंकित हैं। मतलब अगर एक डिस्क है, मान लो इस पे एक लिखा है, एक डिस्क है इसमें पाँच लिखा है, एक पे पचास लिखा है, एक डिस्क पे सत्तर होगा, एक पे अस्सी होगा, एक में सतासी होगा, ऐसे ऐसे सभी डिस्क पे कोई ना कोई नंबर है, है ना। तो ये बताओ दो अंक के संख्या के बारे में प्रायिकता निकालने को बोला था कि इसकी क्या प्रायिकता होगी कि दो अंकों की संख्या उस पर अंकित है। देखो नौ तक जो अंक होंगे उसमें तो दो अंक है नहीं, इसका मतलब नौ डिस्क ऐसी होंगी जिनमें केवल एक अंक की संख्या है, है ना, यही तो होगा ना। तो वो नौ डिस्क अलग कर दोगे। इस तरह से इक्यासी डिस्क कितने हैं, इक्यासी डिस्क जिस पर दो अंक वाली संख्याएं अंकित हैं, है ना, यानी कि कितने हैं, इक्यासी। अब आगे लिखो आप सभी। चलो ठीक है, इधर साइड में दिखा देता हूँ, जगह थोड़ा कम है। देखिए साथियों ये वीडियो बढ़ाना हो जाए इस वजह से हमें कुछ चीज़ें शॉर्ट करनी पड़ेंगी, जो कि मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। इधर देखो, आपके सामने सब कुछ लिखूंगा तो बहुत लंबी हो जाएंगी। माना घटना ई निकाली गई डिस्कों पर दो अंकों वाली संख्याओं का अंकित होना है, तब पी ई इक्वल अनुकूल परिणामों की संख्या बटे कुल संभव परिणामों की संख्या। तो देखो अनुकूल परिणाम कितने हो सकते हैं, इक्यासी, यानी कि कुल 81 डिस्क होंगी जिन पर दो अंक की संख्याएं अंकित होंगी। तो ये हो जाएगा 81 अपान, और देखना कुल संभव कितने परिणाम हैं, 90 हैं, तो यही आपका हो गया आंसर। काट दोगे नौ नौ इक्यासी, नौ दहम नब्बे, यानी कि नौ बटे दस क्या आ जाएंगी, यही तो आएगा ना। हम्म ठीक है, हो गया, इसको नोट कर लो। इसमें दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, उसको भी देख लो। दूसरा देखना, जल्दी से नोट कर लो, जिनको स्क्रीनशॉट लेना वो ले लें, फटाफट आगे कर लो, फिर मैं चल रहा हूँ आगे। ये हो गया आपका अठारह का पहला पार्ट, अठारह का पहला पार्ट हो गया। कुछ बातें मैं बोलता हूँ उसको भी आप लिख लिया करो, मैं लिखता नहीं हूँ तो। देखिए साथियों इसका दूसरा पार्ट मैं आपको जल्दी से समझा दे रहा हूँ कैसे है।
चूँकि बहुत बड़ा video हो जा रहा है, थोड़ा शॉर्ट करना होगा। दूसरा कह रहा था कि इसकी क्या प्रायिकता होगी कि एक पूर्ण वर्ग संख्या होगी। देखो सिंपल सी बात है, जो 90 डिस्क हैं उनमें एक से लेकर के 90 तक के नंबर हैं, है ना, ऐसे लेकर के 90 तक के नंबर एक एक पर दर्ज हैं। तो पूर्ण वर्ग संख्याएँ क्या होती हैं आपको पता है, जैसे दो दूना चार, यानी कि जिनका वर्गमूल निकालने पर एक पूर्ण संख्या है वो पूर्ण वर्ग होती हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए एक, चार, नौ, सोलह, पच्चीस, छत्तीस, उनचास, चौंसठ, इक्यासी, ये पूर्ण वर्ग संख्याएं हैं जिन्हें परफेक्ट स्क्वायर बोलते हैं, है ना। तो कहने का ये मतलब है कि एक से नब्बे तक अगर आप लोगे तो कुल नौ पूर्ण वर्ग संख्याएं मिलेंगी। कितनी? नौ। गिन लो, अगर इसके अलावा और कोई हो नब्बे के बीच तक तो बताओ, नहीं ना। इसलिए कुल अनुकूल परिणाम कितने होंगे, मतलब पूर्ण वर्ग संख्या होने के कुल कितने अनुकूल यानी कि सही सही परिणाम होंगे, जितना होना चाहिए नौ होंगे, क्योंकि नौ संख्याएं इनमें से अगर कोई आएगी तो अनुकूल होगा, मतलब पूर्ण वर्ग हो जाएगा, नहीं आएगी तो नहीं होगा। तो अनुकूल कितने होंगे? नौ होंगे। अगर माना जाए कि घटना ई निकाली गई डिस्क पर एक पूर्ण वर्ग संख्या अंकित होना है, इसको लिख लेना थोड़ा अच्छा लगेगा, तो पीई बराबर अनुकूल परिणामों की संख्या बटे संभव परिणामों की संख्या। तो अनुकूल परिणाम नौ है और चूंकि टोटल नब्बे है इसलिए ये संभव कितने हैं? नब्बे हैं। निकाल लोगे एक बटा दस आएगा। चलो कर लो, इतना हो गया। चलिए देखो यार टाइम नहीं ज़्यादा, इसलिए मेरी कोशिश ये है कि आपको जल्दी से जल्दी सारे क्वेश्चन करा दिए जाएं। नहीं समझ में आएगा तो कमेंट करके बताना, बिल्कुल निसंकोच बताना, ठीक ना, कमेंट करना। चलिए अगला, तीसरा पूछ रहा था कि इसकी कितनी प्रायिकता है, मतलब कितनी संभावना है कि पाँच से विभाज्य संख्या होगी। कहने का मतलब ये है कि जो नब्बे डिस्क है उसमें से अगर कोई एक डिस्क निकालेंगे तो उस पर जो लिखे हुए अंक मिलेंगे वो पाँच से विभाज्य होंगे, इसकी कितनी संभावना है। तो देखो यार सिंपल सी बात है, एक से लेकर नब्बे तक अगर आप कोई भी डिस्क निकालोगे तो उसमें पाँच से कौन-कौन सी संख्या विभाज्य होंगी देख लो। पाँच होगा, दस होगा, पंद्रह, बीस, पच्चीस, इस तरह से डॉट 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 नब्बे तक, है ना, पचासी भी होगा, होगा ना ये पाँच से विभाज्य। तो कुल मिला के कितनी संख्याएं हैं टोटल? अठारह संख्याएं हैं। देख लो चाहे पच्चीस के बाद तीस, पैंतीस, पैंतालीस ऐसे हो जाएगा ना, कुल अठारह संख्याएं हैं। लिख लो जल्दी से, आगे लिखो। अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर अठारह लिखिए, इसलिए, इसलिए अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर अठारह। फिर आगे क्या लिखोगे? आगे वही जो अभी तक मैंने लिखा था, आप लोगों ने देखा था, माना घटना ई पाँच से विभाज्य संख्या निकालने की प्रायिकता है तो ऐसे तो लिखवाया था ना मैंने अभी तक। लिखिए, माना घटना ई निकाली गई डिस्क पर एक अंकित संख्या पाँच से विभाज्य है। माना घटना ई निकाली गई डिस्क पर अंकित संख्या पाँच से विभाज्य है। तो अगर इसको मान लोगे तो क्या हो जाएगा, वी ई इक्वल लिखो अनुकूल परिणामों की संख्या नीचे बटा कुल संभव परिणामों की संख्या। तो साथियों कुल अनुकूल परिणाम 18 हैं और कुल संभव परिणाम 90 हैं, काट दोगे तो एक बटा पाँच इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपका 18 क्वेश्चन हो चुका है साथियों। तो आप लोग अपने विचार को ज़रूर कमेंट करना और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लेना यार, देर नहीं करना। उसके बाद हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। साथियों इसके बाद जो 19 20 है उसको आप खुद से कर लेना। उसके बाद मैं आपको 21 नंबर क्वेश्चन बता रहा हूँ, ठीक है। 19 और 20 बहुत आसान है, नहीं आएगा तो कमेंट करना। 21 नंबर देखो क्या कहता है, एक्सरसाइज 15.1 आप देख रहे हैं, 15.1 कक्षा 10 की NCERT math, question number 21 book में देखो अपने। 144 बाल पेनों के एक समूह में कितने, 144 बाल पेन मतलब जिसे लिखते हैं 144 पेन है टोटल 144। फिर से देखो, एक चौ, एक सौ चौवालीस बाल पेनों के एक समूह में 20 बाल पेन खराब हैं, 20 बाल पेन क्या हैं, खराब हैं, रद्दी हैं। शेष पेन अच्छे हैं। आप वही पेन खरीदना चाहेंगे जो अच्छा हो, बिल्कुल सही बात है, परंतु खराब पेन आप खरीदना नहीं चाहेंगे। दुकानदार इन पेनों में से यादृच्छा मतलब अपने आप इच्छा अनुसार निकाल करके एक पेन आपको देता है, तो इसकी क्या प्रायिकता होगी कि आप वह पेन खरीदेंगे। पहला क्या कह रहा है, इसकी क्या प्रायिकता होगी कि आप वह पेन खरीदेंगे। इसका कहने का ये मतलब है कि इसकी क्या प्रायिकता होगी कि वो पेन अच्छी होगी। देखो यार सिंपल सी बात है, दिए गए पेनों की संख्या 144 है, इसलिए पेन निकालने की जो आ, कुल परिणाम होंगे 144 होंगे, है ना। अब आप आगे लिखो, नीचे अगली लाइन में लिखो, पहले सवाल की तरह लिखो, लिखो कुल पेनों की संख्या, कुल पेनों की संख्या बराबर 144। अब लिखो खराब पेनों की संख्या, खराब पेनों की संख्या बराबर कितनी है भाई? देखो यार खराब कितनी थी, कितनी खराब थी, 20 है ना। खराब पेनों की संख्या कितनी थी, 20 थी, तो लिख लो 20। अब लिखो अच्छे पेनों की संख्या, क्या लिखोगे, अच्छे पेनों की संख्या बराबर 144 माइनस बीस इक्वल एक सौ चौबीस, यानी कि कुल कितने पेन अच्छे हैं, 124। अब नीचे लिखो, कहीं भी लिखो आप सभी, मैं तो ऊपर लिखूंगा क्योंकि हमारे में जगह नहीं है। लिखिए, इसलिए अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर, इसलिए यहाँ तक लिखने के बाद तब लिखना आगे, इसलिए अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर एक सौ चौवालीस, सॉरी चौबीस, भाई एक सौ चौबीस पेन अच्छे हैं तो अनुकूल परिणाम एक सौ चौबीस होंगे, है ना। इसको लिख लो। इसके बाद आगे जो मानते हैं उसको लिख लो, जो अभी तक आप लोग मान मान के लिख रहे थे। माना घटना ई अच्छा पेन निकालना है, लिखो माना घटना ई, ब्रैकेट में लिखो अच्छा पेन निकालना है। तो अब नई लाइन से लिखो पी ई इक्वल अनुकूल परिणामों की संख्या बटे संभव परिणामों की संख्या, अनुकूल परिणामों की संख्या अपान संभव परिणामों की संख्या। अनुकूल 124 है 124 और संभावित टोटल 144 है। इनको आप डिवाइड कर दो, किससे कटेंगे ये, चार से काट लो तो चार से भी कट जाएगा, हाँ कट जाएगा, चार तीन बारह, चार दूना ना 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 ना, चार तीन बारह, चार एक कम चार, इसको काटोगे तो चार तीन बारह, चार छंग चौबीस, थर्टी वन अपान समथिंग आएगा ना यही, ठीक है। ये हो गया कि इसकी इकतीस बटे छत्तीस प्रायिकता है कि वो पेन जो हम खरीदेंगे वो अच्छी होगी, या फिर जैसे बुक में कहा वैसे भी हो सकता है। चलिए इसको आप नोट कर लो, उसके बाद हम आगे चलते हैं, जल्दी करें साथियों। इसमें अब आप आगे देखना दूसरा वाला क्या कहता है। दूसरा वाले में कह रहा था, अपनी बुक में देखो कि इसकी क्या प्रायिकता होगी कि आप वो पेन नहीं खरीदेंगे। नहीं खरीदेंगे मतलब वो पेन ख़राब होगी, ऐसा समझो कि इसकी क्या प्रायिकता है कि वो पेन ख़राब होगी। देखो यार टोटल जो है वो बारह पेन इसमें क्या है, कितनी पेन ख़राब थी, बीस बाल पेन ख़राब थी, है ना, टोटल बीस ख़राब थी। और क्या था, एक सौ चौवालीस बाल पेन टोटल थी, यानी कि एक सौ चौबीस सही थी। तो कहने का मतलब इसकी क्या प्रायिकता है कि वो जो बीस पेने हैं वो आपके हाथ में आ जाएंगी। तो कैसे करोगे, आ, आप जानते हो, हम सभी भी जानते हैं कि पी ई धन पी ई नॉट, यानी कि प्रायिकता है या नहीं है, पी ई नॉट इसको ऐसे बोलते हैं ना, इसका चिन्ह कैसे होता है आप जानते हो कि नहीं? हाँ, ये इसके ऊपर ऐसे एरो लगा देते हैं, मतलब बार लगा देते हैं, इसको पी ई नॉट बोलते हैं, इक्वल वन होता है, ये सूत्र होता है, आप सभी जानते हो। तो अभी आपने देख लिया पी ई वाला कितना आया था, इकतीस बटा छत्तीस आया था, minus P E naught equal one, घटा लो उधर करके, बस ये भी आ गया, पी ई नॉट वाला आ गया, ये पाँच बटा छत्तीस लगभग आ जाएगा। ये हो गया आपका आंसर, कटा कटा आ गया है ना। कर लेना इसको, केवल आपको थोड़ा सा मेहनत करनी है बस। चलिए चलिए अगला ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन देखिए। ट्वेंटी थ्री नंबर में क्या कह रहा है, ध्यान से देखना, अपनी बुक में क्वेश्चन पढ़ो, सुनो। कह रहा कि एक खेल में एक रुपए के सिक्के को तीन बार उछाला जाता है। आप जानते हो मैच होता है, टॉस किया जाता है ना पहले, तो एक रुपए के सिक्के को तीन बार उछाला गया। उसके बाद कह रहा है और प्रत्येक बार का परिणाम लिख लिया जाता है, जो भी आता है, हेड आता है, टेल आता है, यानी चित या पट जो आता है लिख लिया जाता है। तीन परिणाम एक समान होने पर, अर्थात तीन चित यानी कि हेड या फिर तीन पट यानी कि टेल होने पर हनीफ मैच जीत जाएगा, अर्थात अन्यथा वो हार जाएगा। तीन बार उछाला गया, अगर तीनों बार एक समान परिणाम आता है, चाहे हेड आए या टेल आए, तो हनीफ जीत जाएगा, अन्यथा वो हार जाएगा। तो कह रहा है कि हनीफ के खेल में हार जाने की प्रायिकता परिकलित कीजिए। मतलब कहने का ये मतलब है कि इसकी क्या प्रायिकता है कि वो जो रिजल्ट आएगा एक समान नहीं आएगा, कहने का यही मतलब है। यही निकालना है कि इसकी क्या प्रायिकता है, क्या संभावनाएं हैं, क्या चांस हैं कि तीनों बार एक समान परिणाम नहीं आएगा, तो वही हमें निकालना है। देखो यार, सिक्का आप सभी देखे होंगे, है ना। जैसे कोई भी सिक्का मैंने ले लिया, मैं आपको दिखा दूं, ये अगर इसको उछाला जाएगा, देखो इसमें एक हेड है एक टेल है, इधर देखो दो लिखा है, रुपया बना है चिन्ह, इधर देखो अशोक स्तंभ बना है। तो इसको जब हम उछालेंगे तो देखो इसको, शायद इसको हेड बोलते हैं, इसको पीछे वाले को टेल बोलते हैं, चित या पट, ठीक। तो अगर उछाला जाएगा तो क्या-क्या चांस हो सकता है? हो सकता है तीनों बार ये रुपया वाला निशान ऊपर आए, तीनों बार ऊपर आए, यानी तीनों बार क्या आए, हेड आए, है ना। तो ये हो सकता है तीनों बार हेड आए, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि एक बार हेड आया, दूसरी बार हेड आया, तीसरी बार टेल आ गया। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि इसको मैंने तीन बार उछाला तो पहली बार हेड, दूसरी बार टेल और फिर हेड आ गया। ये भी तो हो सकता है कि पहली बार टेल आया, दूसरी बार, तीसरी बार हेड हेड आ गया। यानी कि ये कुल आठ परिणाम हो सकते हैं। बोलो हो सकते हैं कि नहीं हो सकते हैं ना। तो इसको आप नोट कर लो, तो मैं आगे आपको बताता हूँ। कुल मिला के ये आठ परिणाम हो सकते हैं। देखिए साथियों, अगर इस घटना को हम ई से व्यक्त करें तो कुल अनुकूल परिणाम कितने होंगे, कुल अनुकूल परिणाम कितने हो जाएंगे? इस तरह से आप इनको गिन के देख सकते हो, छः छः कुल ऐसे परिणाम होंगे जिनमें वो हार जाएगा, ठीक है। तीनों परिणाम समान होने पर ही वो जीतेगा, या तो एच एच हो या टी टी हो, चित चित हो या पटपट हो, तभी जीतेगा, नहीं तो हार जाएगा। तो सिंपल सी बात है, टोटल आठ चांस होंगे, आठ में से केवल दो पर वो जीतेगा, अन्यथा छः पर वो हार जाएगा। इसलिए आप क्या लिखोगे, हारने के लिए अनुकूल परिणाम बराबर छः। कितने हो जाएंगे, हारने के लिए अनुकूल परिणाम कितने हो जाएंगे, छः। तो नीचे आप क्या लिखोगे अब, इसलिए ई के अनुकूल परिणाम बराबर कितने हो गए, छः। अब नीचे लिखो पी ई बराबर कितने हो जाएंगे, अब डायरेक्ट आंसर लिखो फाइनल वाला, पी बराबर छः बटा आठ, बस सिंपल सी बात है यार, आंसर आ गया। काट दो, दो तिहाई छः और दो चौक आठ, इसलिए कितना आया तीन बटा चार। इसकी ये तीन बटा चार प्रायिकता है कि वो क्या होगा, हार जाएगा, जीतेगा नहीं। बात समझ में आई ना? तो साथियों ये class कैसे लगी कमेंट करके बताना। इस तरह से आपका प्रायिकता का पंद्रह दशमलव एक खत्म हो गया पूरा। पंद्रह दशमलव दो में हम आपको तीन क्वेश्चन और बता देंगे, आपकी प्रायिकता खत्म हो गई है। चलते हैं फिर, जय हिंद। चलते चलते एक निवेदन है, इस class को लाइक कर देना और दोस्तों में ज़रूर शेयर करना। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना, जिससे कि आपको सारी क्लासें मिल सकें। और ऊपर व्हाट्सअप दिया गया है, संपर्क करना अगर कोई भी समस्या है, कुछ भी जानना है तो। Thank you.